नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम जानेंगे कार dealership के बारे में कुछ राज की बातें, जैसे कि कार की प्राइसिंग का फंडा क्या होता है, एक कस्टमर को कार खरीदने से पहले जो ऑफर्स दिए जाते हैं उसके पीछे एक्चुअल क्या लॉजिक होती है और उसे कैसे फिक्स किया जाता है, एक्सेसरीज बेचने का क्या फ़ायदा होता है और उस पर dealership कितना प्रॉफिट कमाती है, एक सेल्स पर्सन को एक कार बेचने पर कितना इंसेंटिव मिलता है, एक कार dealership लिए हुए ओनर को एक कार बेचने के बाद आखिर कितना मुनाफा होता है। ये सभी इंटरेस्टिंग बातें आज हम लोग जानेंगे और मेरी 100% गारंटी है ये चीज़ें आप लोगों को कभी ना कभी काफ़ी हेल्प करेंगी। तो आगे बढ़ते हैं, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों, सबसे पहले जब कोई कस्टमर कार खरीदने के लिए जाता है तब उसे अपनी पसंद की कार चॉइस करने के बाद अगर sales के बंदों को लगे कि कस्टमर जेन्युइन है और उन्हें कार लेने में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है, तब नॉर्मली उन्हें कार dealership की तरफ से एक कोटेशन दिया जाता है। उस कोटेशन में भी कुछ चीज़ें होती हैं जो आप लोगों को जाननी ज़रूरी है। देखिए, कुछ dealership कस्टमर को सारे कुछ डिस्काउंट्स उसी एक कोटेशन में दे सकते हैं। कुछ और केसेस में dealership बस पाँच दस हज़ार का डिस्काउंट देता है और रेस्ट बचा हुआ अमाउंट जो है वो रखता है, जब वही कस्टमर कार लेने के लिए अपनी बुकिंग अमाउंट लेके वापस showroom को आएगा। कुछ और बहुत शातिर डीलरशिप्स होते हैं जो कि आपको बीस तीस हज़ार रुपये प्राइस बढ़ाकर कोटेशन देंगे ताकि वो बाद में उसे माइनस कर सकें, जिससे कि कस्टमर को लगे कि उसने गाड़ी खरीदते वक्त काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पाया है और वो खुश हो जाता है और ऑब्वियसली वो वर्ड ऑफ माउथ का जो मार्केटिंग होता है वो काम में आता है। दोस्तों, ऐसे भी कुछ कोटेशन दिए जाते हैं जहां पर आपको प्राइस बढ़ाकर दिया जाता है और जब आप उससे डिस्काउंट मांगेंगे और ऑफर मांगेंगे तब सेल्समैन अपने सीनियर से जाके उसके केबिन में जाके कुछ बात करेगा और फिर वापस आकर आपको डिस्काउंट दिलवाएगा। लेकिन एक्चुअली वही डिस्काउंट उसी sales वाले बंदे के हाथ में ही होती है और ये एक sales trick है जो कि काफ़ी कस्टमर समझ नहीं पाते और उन्हें लगता है कि showroom वाले उनकी काफ़ी इज्जत कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं होता। एक कार के कोटेशन में dealership वाले मिनिमम से मिनिमम चालीस से पचास हज़ार तक का मार्जिन रख सकते हैं। अब आइए जानते हैं किसी भी कार के ऑन रोड प्राइस के पीछे क्या-क्या फंडामेंटल्स यूज़ किया जाता है। चलिए मैं डिटेल्स में एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। तो चलिए मान लीजिए कि आपने एक कार बुक की है जिसकी जो exshowroomprice है वो आपको बताया गया है कि छः लाख बीस हज़ार रुपये है। तो आपको इसमें इंश्योरेंस लगेगा आसपास में पैंतीस हज़ार रुपये का।
रजिस्ट्रेशन चार्जेस जो है वो आपका एक छः लाख बीस हज़ार की जो एक शोरूम प्राइस की जो गाड़ी आती है उसमें आपको रजिस्ट्रेशन चार्जेस लगेगा फिफ्टी एट थाउजेंड के आसपास। कुछ स्टेट्स जैसे कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में एक तरह का सेस लगता है जिसे बोलते हैं काउ सेस। सही सुना आपने, गाय का सेस, जो कि पॉइंट टू से लेकर ट्वेंटी परसेंट तक होता है। इस सेस को गाय और मवेशियों के रखरखाव के लिए लिया जाता है। उसी तरह से कुछ और स्टेट्स में जो है हेल्थ और एजुकेशन के लिए भी सेस कार डीलरशिप्स वाले कस्टमर से लेते हैं। तो कमिंग टू द टॉपिक, मैं मान लीजिए कि दो परसेंट का काउ सेस या फिर एजुकेशन सेस उन लोगों ने लिया जो बनता है करीब बारह सौ रुपये का। नंबर प्लेट के लिए ले लिए आपसे जो H S R P number plate है उसके लिए लिए बारह सौ रुपये। हैंडलिंग चार्जेस करीब आपको पड़ेगा उसमें दस हज़ार रुपये के आसपास। तो अब आते हैं मेन पार्ट है जो एक्सेसरीज़ का पार्ट है। तो सोचिए आपने उसमें बीस हज़ार रुपये का एक्सेसरीज़ जो है अपने गाड़ी में लगवाने की इंटरेस्ट दिखाई। तो इससे टोटल जो गाड़ी एक शोरूम के आपकी छः लाख बीस हज़ार की होती है उसकी टोटल ऑन रोड ऑन रोड जो प्राइस होती है वो अब हो जाती है सात लाख चौवालीस हज़ार रुपये के आसपास। अब आते हैं एक शोरूम प्राइस में dealership का प्रॉफिट कितना रहता है। तो मान लीजिए कि कार की एक शोरूम प्राइस अगर छः लाख बीस हज़ार रुपये है, तो जैसे कि हमने पहले ही डिस्कशन किया था, तो एक्चुअली उससे मैन्युफैक्चरर जो है वो डीलर को बिल करती है पाँच लाख अस्सी हज़ार रुपये में, यानी कि डीलर यहाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड चालीस हज़ार रुपये का मार्जिन रख लेती है। इस मार्जिन के साथ किसी को भी खिलवाड़ करने के लिए नहीं दिया जाता, ना कि सेल्स पर्सन को या फिर मैनेजर को, किसी को भी नहीं। तो और कार बिकने के बाद सीधे ही चालीस हज़ार रुपये ओनर के पॉकेट में जाते हैं। अब आती है इंश्योरेंस की बात। दोस्तों पैंतीस हज़ार रुपये की जो इंश्योरेंस आपको सात लाख की कार के साथ जो मिलती है उसमें आठ से दस हज़ार रुपये की मार्जिन अक्सर dealership रख लेती है। उसी तरह रोड टैक्स आपको गाड़ी की कीमत की नौ परसेंट के लगभग देनी पड़ती है। तो अट्ठाईस परसेंट जी एस टी और रजिस्ट्रेशन चार्जेस एटसेट्रा मिला के आपको कार में लगती है, उसमें भी डीलर का जो है पाँच दस से दस से पंद्रह हज़ार रुपये प्रॉफिट बन जाता है, जिससे आप जिसको आप चाहें तो डिस्काउंट के हिसाब से आप उससे कटवा सकते हैं। ये सब कुछ sales executive और सेल्स मैनेजर के हाथ में होता है, लेकिन अक्सर हम लोग नई गाड़ी खरीदने की खुशी में नेगोशिएशन को इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। लेकिन अगर आप आप थोड़ा सा ध्यान दें और थोड़ा सा नेगोशिएशन के ऊपर उतर जाएं तो you can actually crack a good deal. Discount के फंडे में एक और चीज़ आप सही से ध्यान रखें कि अगर आपको कोई भी कार dealership की तरफ से एक्सेप्शनल डिस्काउंट दिए जाने का वादा किया जाता है तो हो सकता है कि वो आपको कुछ ऐसी कार्स बेचना चाह रहा हो जो कि स्टॉकयार्ड में बहुत महीनों से पड़ी हो, उसकी सेल ना हो। ऐसे कुछ वेरिएंट्स होते हैं जो बिल्कुल नहीं बिकते हैं, और वो पड़ी पड़ी धूल खाती रहती है और उनको जो है वॉशिंग और वैक्स पॉलिश वगैरह करवा के आपको बेच दी जाती है। और ये dealership के बंदे इस काम में काफ़ी माहिर होते हैं। तो मेक श्योर कि आप अपनी बुक की हुई कार को फाइनलाइज करने से पहले उस कार की पूरी जन्मपत्री देख लें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, और अगर पूरी वीडियो देखने के बाद भी अगर आपके दिमाग में कुछ डाउट्स हैं तो बेशक कमेंट्स में मुझे ज़रूर पूछिए। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से ऑटोमोबाइल से रिलेटेड कुछ नॉलेजेबल चीज़ें जानेंगे। आज की वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लीजिए। जय हिंद।